नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे इस चैनल पे। अगर आप नए आए हो इस चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो। आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा murgi palan में कितने कौन-कौन से पालन होते हैं और कौन सा चिक्स पालें जिससे कि आपका प्रॉफिट हो। murgi palan में नौ तरह के पालन होते हैं। सबसे पहला ब्रॉयलर पालन, दूसरा क्राइलर, तीसरा लेयर, चौथा बटेर, पांचवा डक, छठा गिनी फाउल, सातवां टर्की, आठवां ईमो, नौ ब्रीडर्स पेरेंट्स, ये पेरेंट्स हैं। सबसे पहले हम चर्चा करते हैं बॉयलर पालन की। बॉयलर पालन में कितने तरीके की बॉयलर की ब्रीड्स होती हैं। ब्रॉयलर जो है छः तरह की ब्रीड्स होती हैं। इनमें से कौन सी ब्रीड जो है सबसे अच्छी होगी जिसका पालन करके आपको अच्छा प्रॉफिट हो। तो बॉयलर में छः तरह की ब्रीड्स होती हैं। सबसे पहली रॉस, ये सबसे पुरानी ब्रीड है। दूसरी जो है आपकी हॉबर्ट है, तीसरी मार्शल, चौथी cobb हंड्रेड, पांचवी जो है cobb फोर हंड्रेड, छठी जो है cobb four hundred thirty Y. इनमें से cobb four hundred, cobb four hundred thirty Y ये दोनों बहुत अच्छी ब्रीड हैं। इनका पालन करके आप अच्छा प्रॉफिट कमा सकते हैं। क्यों अच्छी है ये मैं आपको आगे पूरी डिटेल में बताता हूँ। सबसे पहले मैं चर्चा करता हूँ रॉस, रॉस ब्रीड की। ये सबसे पुरानी ब्रीड है। इसको तैयार होने में थोड़ी सी परेशानियाँ आती हैं। ये कुछ ज़्यादा समय में तैयार होती है जिससे कि इसके फीड की लागत जो है बढ़ जाती है। लेकिन दोस्तों इसका चूजा जो है सस्ते में मिल जाता है और आसानी से मिल जाता है, इसीलिए इसकी लागत लगभग बराबर हो जाती है। लेकिन इसमें अगर आप ठीक से ध्यान ना देंगे और लापरवाही करेंगे तो इसमें बीमारी खतरा अधिक बढ़ जाता है। अब हम चर्चा करते हैं हॉबर्ट ब्रीड के ऊपर। ये बहुत फेमस ब्रीड है। आज जो है भारत में इसकी जो है अच्छी तादाद में इसका पालन किया जा रहा है। इसके जो है शरीर पर पर कम होने की वजह से इसमें मांस की जो है मात्रा अधिक हो जाती है और जो है ये ब्रीड बहुत जल्दी तैयार हो जाती है। लेकिन इसमें एक दिक्कत है दोस्तों, इसके जो शरीर पर बाल पर कम होने की वजह से जो है ये, ये ना तो ज़्यादा गर्मी झेल सकती है ना तो ज़्यादा ठंड झेल सकती है, जिससे इसमें प्रॉब्लम आती है। अब हम चर्चा करते हैं मार्शल ब्रीड की। ये एक जो है मार्केट में बहुत आसानी से मिलने वाली ब्रीड है, लेकिन इसकी जो है दाने की लागत अधिक हो जाती है। दाने की लागत अधिक होने के कारण जो है इसकी तैयारी भी अधिक हो जाती है। जो तैयारी की लागत अधिक होगी तो प्रॉफिट कम होगा, इसलिए इसमें प्रॉफिट कम है। अब हम बात करते हैं cobb हंड्रेड की। ये एक अच्छी ब्रीड है, लेकिन इस ये जो शुरुआत में बहुत धीमे वेट गेन करती है। एक किलो का वेट गेन करने के बाद ये बहुत तेज़ी वेट गेन करती है। यदि आप बड़े साइज़ का murga बेचना चाहते हैं दो किलो से ऊपर का, तो ये इसका रिज़ल्ट बहुत अच्छा है। जो भाई जो है दो किलो मुर्गे, दो किलो के वेट गेन से ऊपर murga बेचना चाहते हैं उनके लिए cobb हंड्रेड बहुत अच्छी ब्रीड है। अब हम बात करते हैं पांचवी ब्रीड cobb फोर हंड्रेड। ये एक बहुत अच्छी ब्रीड है। इसके पालन में बहुत कम परेशानियां आती हैं। ये बहुत कम समय पर तैयार हो जाता है और जो है इसकी लागत भी बहुत कम होती है और जो है ये शुरुआत से लेके आखिर तक जो है इसका वेट गेन बहुत अच्छा रहता है।
नॉर्मली इनमें जो है बीमारियों का डर भी बहुत कम रहता है, जिससे कि नुकसान का जोखिम भी बहुत कम रहता है। इसका चूज़ा जो है बाज़ार में कुछ लोगों के हाथ में होने की वजह से उनकी मोनोपोली चलती है, जिसकी वजह से ये चिक्स बहुत महंगा मिलता है और समय से नहीं मिल पाता है। cobb430Y छठी ब्रीड। प्रेजेंट टाइम पे ये सबसे नई ब्रीड है। इसके पालन में दाने की जो लागत बहुत कम आती है और ये बहुत जल्दी तैयार हो जाता है। murga पालन करने वालों के लिए ये एक बहुत अच्छी ब्रीड है, क्योंकि इसमें जो है ये चूज़ा बहुत आसानी से मिल जाता है और जो इसके पालन में बीमारियों का खतरा भी बहुत कम रहता है। murgi palan करने वालों के लिए सबसे अच्छी ब्रीड cobb400 और cobb430Y है। इसलिए murga पालन करने वालों को लिए को चाहिए कि इन दोनों में से जो आसानी से चूज़ा मिल जाए उसी का पालन करना चाहिए, जिससे कि नुकसान की संभावना कम हो और प्रॉफिट अधिक से अधिक हो। दोस्तों, इस वीडियो में इतनी ही जानकारी। अब मिलते हैं अगली वीडियो में।